And welcome everyone, welcome to the channel. तो क्या हाल है बच्चों, मौज मस्ती कर रहे हो कि नहीं? मौज मस्ती होती रहनी चाहिए, है कि नहीं भाई? आज एक और सुपर डुपर वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ जिसका नाम है children at work. मतलब इस वीडियो का नाम नहीं है, ऑब्वियस है, इस चैप्टर का नाम है यार। Smart enough, you are very smart enough to understand this. और आज की इस वीडियो में हम बहुत ईजी तरीके से इस चैप्टर को पढ़ रहे होंगे, एकदम कहानी की तरह चिल मार के, तो टेंशन मत लो, आराम से बैठो और चलो कहानी सुनते हैं। आज के चैप्टर का नाम है children at work. कहानी भाई एक लड़का जिसका नाम है वेलू, वो 11 साल का है और अपने घर से भाग चुका है, है ना। अपने घर से क्यों भागा है? क्योंकि अभी मैं आपको ऐसे स्टोरी में आएगा, बट स्टिल आपको एक समरी के फॉर्म में बता रहा हूँ पहले पूरी कहानी। वो अपने घर से इसीलिए भाग गया है क्योंकि उसके पापा जो थे वो बहुत ही परेशान करते थे, मारते पीटते थे, और जो पैसे वो बेचारा कमाता था, उसकी बहन कमाती थी, उससे वो दारू पी जाते थे। तो इसीलिए वो परेशान होकर अपने घर से भाग गया था। और कहाँ पहुँच जाता है? चेन्नई पहुँच जाता है। चेन्नई पहुँच के वहाँ उसे एक छोटी लड़की मिलती है जो कि बेचारी रैग पिकर थी, कूड़ा उठाने वाली थी। वहाँ जाके उसे पता चलता है कि लाइफ कितनी डिफिकल्ट होती है जब हम घर से भाग जाते हैं। चलो अब हम थोड़ा सा रीडिंग शुरू करते हैं ताकि अच्छे अच्छे वर्ड्स आपके दिमाग में बैठ पाएँ और आप आंसर लिख पाएँ। ठीक है जी। When the Kanyakumari Express pulled in at Chennai Central, it took Velu some time to get off. यानी कि जब जो ट्रेन थी वो फाइनली चेन्नई सेंट्रल पे पहुंच गई, कन्याकुमारी एक्सप्रेस ट्रेन, जो वेलू था उसको थोड़ा टाइम लगा उतरने में। When he finally stood on the platform, his legs felt wobbly. Finally जब वो उतरा, उसके जो पैर थे ना वो वॉबली फील कर रहे थे, यानी कि वो कांप रहे थे। उसको समझ, मतलब बहुत घबरा गया था वो। As if he was still on a moving train. ऐसा लग रहा था अभी भी उसकी वो जो ट्रेन है वो चल रही है। ओए आउट ऑफ द वे, ओए रास्ते से हटो, किसी ने उससे बोला। A porter went by with loaded trolley, Velu jumped aside. Porter कौन होता है? कुली, जो सामान उठा के ले जाते हैं। उसने उससे बोला। He sat on a bench on the platform putting a small bundle down, है ना। वो एक प्लेटफॉर्म की साइड की सीट पे बैठ गया, अपना जो छोटा सा पोटली लाया था उसको साइड में रख के। In all his 11 years he had never seen so many people except once a year at the fair in a village. भाई अपनी पूरी 11 साल की ज़िंदगी में उसने इतने सारे लोग एक साथ नहीं देखे हैं। कभी-कभी देखता था, कब? साल में एक बार देखता था जब उसके गांव में मेला लगता था, बस। People walked by bumping into him with with their suitcase. बहुत सारे लोग वहां से निकलते जा रहे थे, वेलू से टकराते जा रहे थे और उनका सूटकेस टकरा रहा था। A voice announced something on loud speaker. एक लाउड स्पीकर पे कुछ अनाउंसमेंट भी चल रहा था। भाई सिंपल सी बात है, ट्रेन का स्टेशन है, जंक्शन है, तो वहां पे अनाउंसमेंट चल ही रहे होते हैं, बट उस बेचारे को नहीं पता था। Near him a group of people sat on their luggage and looking at a TV hanging from a roof. तो भाई उसने वहां देखा कि उसके पास कुछ लोग बैठे हैं जो कि अपने ही सामान जो लाए उस पर बैठे हैं और वहां से एक टीवी लटक रही है, उसको देख रहे हैं। The noise was terrible, और पूरे जंक्शन में बहुत ही ज़्यादा शोर है।
Velu put his head down on his knees, feeling miserable and exhausted. He had run away from his village two days ago. अब वेलू बेचारा ऐसे ही ज़मीन पे बैठ के अपने घुटनों पे ऐसे सब माथा रख के और बेचारा बहुत ख़राब फील कर रहा था, थक गया था बहुत ज़्यादा, क्योंकि उसे दो दिन हो चुके थे अपने गांव से भागे हुए। उस पिछले दो दिनों से उसने कुछ नहीं खाया था, सिर्फ कुछ मूंगफली और गुड़, गुड़ मूंगफली खाई थी बस, जो कि वो अपने साथ लेके आया था। और बंडल में और क्या लाया था, एक शर्ट लाया था, एक टॉवल और एक कोम्ब, बस इतना ही सामान लेके वो चल दिया था। He had walked for most of the first day to Kanpur and then got on the train to Chennai. पहले वो ऑलमोस्ट टाइम पैदल पैदल चला कानपुर तक, कन्नूर तक, सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, कन्नूर तक, पूरी साउथ की स्टोरी है। एंड फाइनली उसने एक ट्रेन पकड़ ली कन्याकुमारी एक्सप्रेस चेन्नई के लिए। वेलू के पास कोई पैसे नहीं थे टिकट के, बट लकीली टिकट कलेक्टर साहब जो थे वो अनरिजर्व्ड कंपार्टमेंट में पहुंचे ही नहीं, इसीलिए उसको नहीं पकड़ा, वरना वो ट्रेन से भी निकाल दिया जाता। उसने फ्लोर पे सोने की कोशिश करी थी ट्रेन की, but a group of man, पर कुछ आदमी थे उसके जो साइड में बैठ के पत्ते खेल रहे थे रात भर, और वो रात भर चिल्ला रहे थे। ए what new to town, हाँ ऐसे साउथ इंडियंस ऐसे ही बोलते हैं ना, मैं भी वही कॉपी करने की कोशिश कर रहा हूँ। सो, आप मतलब किसी ने उससे पूछा, ए यहाँ नए हो क्या? एक रफ सी आवाज़ ने उससे पूछा। वेलू ने अपनी आंखें खोली तो there were a lot of people standing around but nobody was looking at him. बहुत सारे लोग थे आसपास बट कोई उसे देख नहीं रहा था। हेयर ए, किसी ने बोला, अरे इधर, मैं इधर हूँ। ही टर्न अराउंड, वो पीछे मुड़ा और उसके पीछे कौन थी? एक लड़की थी उसी के बराबर एज की, विद अ लॉन्ग बनियान, जिसने एक लंबी सी बनियान पहन रखी थी जो उसके घुटनों तक आ रही थी। उसके हेयर एकदम कड़क स्टिफ थे और ब्राउनिश थे। She had a huge sack on the one shoulder, और उसके एक कंधे पे एक बड़ी सी बोरी लटकी हुई थी। She was picking up dirty plastic cups from the floor and stuffing them. वो बहुत सारे वो फ्लोर से कुछ बेकार के कूड़ा कचड़ उठा रही थी प्लास्टिक के और उसमें डाल रही थी, अपने उसी बोरे में डाल रही थी। Why is she calling me, thought Velu. Velu सोचा अरे ये मुझे क्यों बुला रही है? And why is the girl wearing a banian, और ये एक लड़की बनियान क्यों पहन के घूम रही है? No need to stare stupidly, what's your name? वो लड़की क्या बोली, ऐसे ना बेवकूफ़ों की तरह घूरने की जरूरत नहीं है, ये बताओ नाम क्या है तुम्हारा? तो वेलू मटर्ड, मतलब जो मट वेलू था उसने धीरे से बोला Velu. So mister Velu, said the girl looking at his bundle, run away from home. तो उस लड़की ने पूछ ही लिया, भाई क्यों मिस्टर वेलू भाग गए हो क्या घर से? वेलू ने कुछ बोला नहीं, वो बताना नहीं चाहता था एक अजीब सी लड़की को कि उसने क्या किया है। वो अपने घर से इसलिए भाग गया था क्योंकि वो अपने फादर को और ज़्यादा टाइम नहीं झेल सकता था। वो उसको बहुत मारते पीटते थे और उसके फादर उससे सारे पैसे ले लेते थे और उसकी दारू पी जाते थे। Don't think I don't know, वो लड़की क्या कहती है, ये मत सोचो कि मुझे नहीं पता है ना। This place is full of children like you, so what are you going to do here, become rich. उसने क्या बोला, ये, ये मत सोचो मुझे नहीं पता, हर दिन यहाँ ऐसे बहुत सारे तुम्हारे जैसे बच्चे आते हैं और क्या सोच के आए हो, यहाँ अमीर बन जाओगे।
She sat next to him, वो उसके साथ में बैठ गई दो मिनट के लिए। वेलू थोड़ा शिफ्ट हो गया। He felt hunger pinching him and pressed his stomach with a grimace. उसने क्या, उसको बहुत तेज़ भूख लग रही थी भाई, तुम सोचो तुम्हें दो दिन तक कुछ ना मिले खाने को, कितनी भूख लगेगी ना। उसको भूख लगी, उसका पेट खींच रहा था नहीं अंदर से अपने आप को, और उसने बड़ा दुख से ऐसे मुंह बनाया। तो लड़की को समझ में आ गया, उसने पूछा भूखे हो क्या? You don't won't get food by sitting here glumpy making faces, I can find some if you want. तो वो क्या बोली, देखो यहाँ बैठे रहोगे ना ऐसे मुंह बनाने से तो खाना नहीं मिलेगा, तुम्हें चाहिए तो हाँ मैं तुम्हें कुछ खाना दे सकती हूँ। और उसने अपना बोरा उठाया और वो चलने लगी। अब वेलू वहीं बैठा रह गया। उसने सोचा कि यार क्या उसे इस लड़की को फॉलो करना चाहिए, पता नहीं कहाँ लेके जाएगी, और एकदम से वो भीड़ में गायब भी होती जा रही है, तो बहुत ही जल्दी से अपना माइंड बनाना है। ऑल राइट, ही डिसाइडेड, उसने डिसाइड कर लिया कि वैसे भी और तो कोई जगह है नहीं मेरे पास जाने को, तो क्यों ना मैं इसके साथ ही चलूँ, देखी जाएगी जो होगा। वो पीछे देख भी नहीं रही थी, बट स्टिल वो उसने पीछे जाके उसके वो फॉलो करने लगा। अब ठीक है, तो वो उस लड़की तक पहुंच गया। She was leaving the station, और वो स्टेशन से बाहर निकली। When they got to the road, Velu found that the vehicles kept coming and never stopped for anyone. और जैसे ही वो बाहर निकला उसने देखा कि भाई एक साथ हजारों गाड़ियां धड़ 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 धड़, क्योंकि हाईवे था, आ रही हैं और वो किसी के लिए रुकी नहीं रही हैं। Smoke and dust flew at him from all sides, हर तरफ से उसको धुआं, गंदगी, धूल उसके मुंह पे आके लग रही थी। And making his head spin, head spin यानी कि उसके एकदम सिर दर्द हो गया ये सब देख के। भाई उसको आइडिया ही नहीं था ऐसा भी होता है शहर में। They had to wait for a long time before they could find a gap to run through. अब रोड पार करने के लिए उन्हें काफ़ी इंतजार करना पड़ा। Velu kept hesitating and girl finally dragged him to the other side. क्योंकि इतनी सारी गाड़ियां आ रही थी, वेलू बार बार बीच में रुक जाता था रोड के। बेचारी वो लड़की उसका हाथ पकड़ पकड़ के घसीट के उसको उस लड़की ने रोड पार कराई। तो लड़की क्या बोली, what do you think you are doing, तुम्हें क्या लगता है तुम क्या कर रहे हो, यहाँ घास चराने आए हो? अगर ऐसे रोड के बीच में खड़े रहोगे तो चटनी बन जाओगे, you will be chutney. Velu's heart was still beating fast. Velu का दिल अभी बहुत तेज़ धड़क रहा था, क्योंकि उसने जो देखा था ना सेंट्रल स्टेशन पे ट्रैफिक को इतनी तेज़ जाते हुए, वो कैसे उसको पार कर गया, वो यही सोच कर घबरा रहा था कि कैसे मैंने पार कर दिया भगवान। स्टोरी आ रही है ना समझ? फटाफट कमेंट करके बता दो भाई स्टोरी भैया अच्छे समझ में आ रही है। तो बहुत ही बड़े बड़े साइन बोर्ड्स थे। वेलू ऊपर देखा तो पिक्चर्स बनियान की, कार के टायर्स की, पेन की, वुमन होल्डिंग अ बॉक्स, मतलब उसे अलग अलग तरीके के एडवर्टीजमेंट दिख रहे थे। और सब कुछ किस में लिखा था? इंग्लिश में। तो उसको कुछ भी नहीं पता था कि इसका क्या मतलब है। लड़की पीछे मुड़ी, turned on to a white bridge, पीछे नहीं मुड़ी, वो कहाँ मुड़ गई, एक बड़े से ब्रिज की तरफ, और ऊपर चढ़ने लगी। Velu stopped and peeped over the railing. Velu भी चढ़ गया और पर वो रुक के वो झांकने लगा रेलिंग से। उसके नीचे पूरी रोड उसे दिख रही थी सिटी की। In the distance he could see huge buildings and towers and more roads. और दूर तक उसने देखा तो उसे बहुत ऊंची ऊंची बिल्डिंग, टावर और रोड दिख रही थी।
See that building with the wall around it, you are not if you are not careful you will soon be counting bars there. उस लड़की ने क्या बोला हंसते हुए, वो बिल्डिंग देख रहे हो ना जिसकी बड़ी बड़ी सी दीवार है, अगर ज़्यादा ध्यान नहीं रखोगे ना तो कुछ दिन बाद वहीं नजर आओगे। अब Velu squinted and read Tamil sign, और उसने एकदम से घबराया और उसने तमिल में पढ़ा, क्या लिखा था, central jail. Why I have done anything wrong. वो क्या बोला, अरे क्यों, मैंने तो कुछ गलती नहीं करी। उसने क्या बोला लड़की ने, you don't have to do anything, just don't get caught, that's all. उसने क्या बोला, तुम्हें कुछ नहीं करना, बस पकड़े मत जाना, दैट्स ऑल, बाकी कोई तुम्हें कुछ नहीं बोलेगा। What does she mean, Velu wondered. अब वेलू बड़ा घबरा गया, इसका मतलब क्या है। अब meanwhile the girl was already heading to the bridge with the sack on her shoulder. What was in it. अब वो ऑलरेडी लड़की रुक थोड़ी रही थी, वो तो चलती जा रही थी और उसकी पीठ पे, शोल्डर पे वो था एक सैक, बोरा भरा हुआ। उसमें क्या था, उसमें वेलू ने देखा था कि वो उसमें प्लास्टिक के कप्स वगैरह भर रही थी स्टेशन पे। तो उसने पूछ ही लिया, तुम इसमें क्या कैरी कर रही हो, क्या ले जा रही हो। तो लड़की ने बोला, मैं बहुत सारा सामान है, बॉटल है, पेपर है, यही सब। Velu wondered what she was doing with them, but he felt shy to ask any more question. अब वेलू का मन तो करा जानने का कि भाई ये सब क्यों उठा रही है, बट स्टिल उसने क्या पूछा नहीं क्योंकि उसको शर्म आ रही थी इतना सब कुछ पूछने में। अब अभी भी सुबह थी, but the sun blasted down on the tar and Velu's bare feet turn. Tar यानी कि टार क्या मतलब, देखो रोड जो होती है वो टार की बनी होती है, तो इसीलिए उस सन एकदम ब्लास्ट बहुत तेज़ी से आ रहा था, तो वो पूरी रोड बहुत गर्म हो गई थी। तो वेलू जो था वो नंगे पैर चल रहा था, उसके पैर जल रहे थे रोड पे बहुत ज़्यादा। अब वो मिट्टी पे चलता था अपने गांव में, तो वहाँ पे पैर जलते ही नहीं थे, बट यहाँ पे तो सब कुछ हालत ख़राब थी। He tried to walk in the shade and keep up with the girl. वो कोशिश कर रहा था कि वो छाया में चले और उस लड़की के साथ भी रहे, पीछे ना छूट जाए। वो लड़की बहुत तेज़ थी, वो तेज़ चल रही थी। How far was the food, उसने पूछ ही लिया कितने दूर जाना है हमें। और लगभग एक घंटे चलने के बाद फाइनली वो एक बहुत ही बड़े से बिल्डिंग के आगे रुके। इसका क्या लिखा हुआ था बोर्ड, श्री राज, क्या लिखा है, श्री राजा राजेश्वरी प्रसन्न कल्याण मंडपम, इतना कुछ लिखा हुआ वहाँ पे। वेलू ने पूरा पढ़ा धीरे धीरे क्योंकि वो तमिल में लिखा था। A sign with letter made of flowers, एक साइन बना हुआ था फ्लावर्स से जिसपे क्या लिखा था, groom J V Vinayagan and bride Rani, यानी कि वो किसी की शादी में पहुंच गए थे। Velu started at the big cars parked outside. One of the cars had a flower garland and roses taped on it. और वेलू ने क्या देखा कि उसके बाहर बहुत सारी गाड़ियां, उनमें से एक गाड़ी तो फूलों से सजी हुई है। The girl looked around, pulled one off quickly and stuck in it her hair. तो लड़की वहां गई, उसने फटाक से एक फूल निकाला और अपने बालों में लगा लिया और बोला अरे चलो अब चलो आगे बढ़ो। Are we going to eat here? Velu ने पूछा क्या हम यहाँ खाएंगे? इतना बड़ा हॉल देख के वो खुश हो गया, अरे वाह इतने बड़े हॉल में खाने को मिलेगा क्या, मजा आ जाएगा।
होप्स, लड़की ने क्या बोला? Hope said the girl shaking her thumb under his nose. उसने बोला देखो क्या पता किस्मत है। She led him behind the wall hall, और वो उसे कहाँ ले गई? हॉल के पीछे। और वहाँ एक बहुत बड़ा सा गार्बेज यानी कि डस्टबिन था, बहुत ही बड़ा, जो कूड़े से ओवरफ्लो हो रहा था। वहाँ पे दो ये भेड़ बकरियाँ आपस में लड़ रही थी। बकरियाँ किसके लिए? एक पत्ती के लिए, बनिया बनाना की, बनियान बोल रहा हूँ sorry. A cloud of flies buzzed around their legs. There was a rotten smell in the air. The girl picked up a squashy banana and held it out to Velu. तो भाई वहाँ पे खूब मक्खियाँ भिनक रही थी, गंदगी थी, बदबू भी आ रही थी, बट वो लड़की गई वहाँ, उसने एक केला उठाया जो स्क्वैशी में गला हुआ और वेलू को दे दिया और बोला ये लो तुम्हारा खाना। वेलू शॉक्ड, हम ये खाएँगे बचा कुचा, छे। तो वो लड़की क्या बोली, है what do you think I am, a dog? I only take untouched food, here some more, catch. तो वो लड़की क्या बोली भाई अपने उसमें, क्या तुम्हें क्या लगता है मैं बचा कुछ खाती हूँ? नहीं, मैं सिर्फ अनटच्ड, जो किसी और ने नहीं खाया हो। जैसे कि अब ये, ये लो एक और, उसने उसकी तरफ एक वड़ा फेंका और जो वड़ा एकदम कैसा था, एकदम सही था, ऐसा नहीं था कि वो किसी ने खाया हुआ था। Come on hero, eat it. You think I like it? I told you I will find you something to eat. Don't think I have money to buy food for you. उसने क्या बोला, कम ऑन हीरो, खा ले इसको। अब तुझे अच्छा नहीं लग रहा तो मैं क्या करूँ, मैंने तो नहीं बोला था ना कि मैं तुझे खाना खरीद के दे दूंगी। You would better eat what you get until you have money on your own. उसने लड़की ने उसे क्या समझाया, अभी जो मिल रहा है उसको खाओ तब तक जब तक तुम अपने खुद के पैसे नहीं कमा लेते। वेलू हेजिटेट किया, बट उसका स्टमक इतना ज़्यादा भूखा, भूख से चिल्ला रहा था कि उसने उसे खा ही लिया। उसने पूरा बनाना वड़ा खा लिया और उसका एकदम से खाते ही उसको काफ़ी बेटर फील हुआ। He could have eaten at least ten times more. अब वो उससे दस गुना ज़्यादा खा सकता था, बट वो लड़की को सिर्फ एक और बनाना मिला जो कि उसने खुद खा लिया था। तो मतलब उनके पास अभी खाने के लिए इतना ही था। उस लड़की ने क्या बोला, it's too early, they have only eaten tiffin, if you are still hungry you will have to wait for them to finish lunch, you can wait if you want, I have to go work, I am going. तो लड़की ने क्या बोला, देखो अभी सुबह हो रही है, उन्होंने ज़्यादा खाया नहीं, अंदर जो लोग हैं पार्टी में इन्होंने सिर्फ टिफ़िन खाया है, बट अगर तुम वेट करोगे दोपहर तक का तो ये अपना खाना खाएंगे, उसमें बहुत सारा छोड़ देंगे, तुम्हें खाना मिल जाएगा, तुम चाहो तो रुक जाओ, बट मुझे तो काम है तो इसलिए मुझे तो निकलना पड़ेगा। ये वो बोल के अपना वो उठा के उसने थोड़ी सी बॉटल्स अपने उसमें भरी और वो चल पड़ी। Then she walked off. अब विलू एकदम से घबरा गया, उसे रियलाइज़ हुआ कि अगर इस लड़की ने इसे छोड़ दिया तो उसके पास कोई आइडिया नहीं कि कहाँ जाना है, क्या करना है, तो बेटर यही होगा कि वो अभी इस लड़की के साथ ही रहे जहाँ भी ये जा रही है। तो वो उसके पीछे भाग गया। तो क्या बोला, ए, उसने आवाज़ लगाई और उसने पूछा कि उसे नाम तक तो पता नहीं लड़की का, उसने सोचा, तो उसने पूछ लिया व्हाट इज़ योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है? He asked hurrying behind her. और वो लड़की रुकी और बोली ओहो, तो तुम मुझे सुबह से पीछा कर रहे हो और तुम्हें नाम भी नहीं पता, मेरा नाम है जया।
उसने बोला मैं तुम्हें फॉलो नहीं कर रहा हूँ। What then, who got you food? तो वो बोली अच्छा फॉलो नहीं कर रहे हो तो तुम्हें खाना किसने दिलाया? तो कुछ नहीं बोला। उसने पूछा मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूँ, तुम कहाँ जा रही हो? तो उसने बोला ठीक है चल लो, if you want, the bag is full, I have to. उसने बोला कि तुम चलना चाहो चल लो, मेरा ये बैग भर गया है तो मैं जा रही हूँ घर पे दूसरे बोरी लेने। Jaya and Velu walked along the roads for half an hour. लगभग आधे घंटे तक वो चलते रहे अनटिल वो कहाँ पहुँचे, एक ब्रिज के पास जहाँ पे एक गंदी सी नाली, नाला बह रहा था। We are in a Triplicane now. कहाँ पे थे वो? ट्रिप्लिकेन, एक तीन रास्ते वाला area. See that's Buckingham Canal. और उसने क्या बताया, ये देखो वो बकिंघम कैनाल है, कैनाल है ना जहाँ पानी नाला बहता है। वेलू स्टार्टेड स्टेयर्ड, घूरने लगा। This was a canal? उसने बोला ये कैनाल था। Near some puddles of water was a row of strangest huts he had ever seen. अब इसी पानी के जो बहते हुए उसके पास उसने देखा कुछ अजीब सी हट थी जो उसने ज़िंदगी में आज तक नहीं देखी थी। वो किससे बनी थी? वो अजीब अजीब चीज़ों से बनी थी। कहीं मेटल लग रहा है, कहीं टायर लग रहा है, कहीं ईंटें लग रही हैं, कहीं वुड है, कहीं प्लास्टिक है। ऐसी हट उसने पहली बार देखी। They stood crookedly and looked as if they would fall any moment. वो ऐसी लग रही थी एकदम टूटी फूटी सी और किसी भी वक्त गिर सकती है। तो उसने पूछा तुम यहाँ रहती हो? These houses are strange. Velu बोला ये तो बड़े अजीब से घर हैं, हमारे गांव में तो सब चीज़ मिट्टी और पत्तों से बनी होती है। Jaya went around to one of the huts and dumped her sack outside. अब जया कुछ बोली नहीं, वो अंदर गई एक हट के, उसने अपना बोरा वहाँ रखा और दूसरा ले आई खाली वाला। उसने बोला चलो। She turned to Velu and gave him a shove कि भाई चलो एटलीस्ट हेल्प मी नाउ, और बोला कि कम से कम अब मेरी हेल्प तो करो। Here wear these and come with me. उसके पैर जल रहे थे तो उसने उसे क्या दे दिए, एक शूज़ दे दिए। फटे पुराने थे पर एटलीस्ट थे तो ओल्ड शूज़ थे जिसमें लेस वगैरह नहीं थे, और उसको एक डंडी दे दी। अब वेलू कंफ्यूज हो गया। What work should did did he want him to do with these things? Velu सोच रहा था ये क्या चाहती है, मैं इनसे क्या करूं। The only work he had ever done was the land owner's farm weeding and taking cows out to graze. तो वो वेलू सोचने लगा कि यार मैंने तो अपनी ज़िंदगी में बस क्या काम करा है, मैंने किसी लैंड ओनर के फार्म में वीडिंग करी है, मतलब कि घास चराता था गाँव वो गायों को और घास निकालता था, यही सब चीज़ें कराता था मैं तो। तो उसने पूछा कि यहाँ किसी के पास कोई खेत वेत है क्या, जया से पूछने लगा। तो वो हंसने लगी and she and thumped her stick on the ground, और उसने अपनी ग्रिंड ऐसे हंसते हंसते ज़मीन पर मारी वो डंडी। Farms, there are no farmers here, we are rag pickers. उसने बोला खेत खेत क्या होंगे यहाँ, यहाँ हम कूड़े उठाने वाले हैं। Rag pickers, see my sack full of things I collected. अब वो इतना शॉक में हो गया, कलेक्टेड फ्रॉम वेयर? वेलू पूछा क्यों भाई, कहाँ से उठा रही हो तुम ये सब कूड़ा? तो बोले डस्टबिन से, और कहाँ से? तो वो बेचारा घबरा गया, भाई डस्टबिन कूड़ा क्यों उठा रही हो तुम, कूड़े से क्या करोगी? बोले ये बंद दिमाग, ब्लॉक हैंड, ये कूड़ा नहीं है, सिर्फ हम पेपर, प्लास्टिक, ग्लास ऐसी चीज़ें उठाते हैं जो कि हम कहाँ जाम बाजार जग्गू को बेच देते हैं। अब वेलू वाज पजल्ड, वेलू बेचारा बड़ा कंफ्यूज, वो गांव से आया था, उसे पता ही नहीं था ये सब क्या हो रहा है। उसे तो यही पता था कूड़ा हमेशा बाहर फेंका जाता है, पर वो सोचने लगा कोई कूड़ा क्यों खरीदेगा हमसे। तो पूछने लगा ये जाम बाजार जग्गू कौन है और ये सब क्यों खरीद रहा है।
You think he buys it for show? तो वो बोलने लगी, ये भगवान, तुम्हें क्या लगता है वो इसे दिखाने के लिए खरीदेगा? भाई सिंपल सी बात है, फैक्ट्री को बेचता है। चलो अब मेरे पास तुम्हारी तरह ना टाइम वेस्ट करने को नहीं है, चलो चुपचाप यहाँ से। Velu did not move, वो मूव ही नहीं करा, वो चला ही नहीं। He hadn't run away and come to this new place to dig through garbage bins. वो यहाँ पे इसलिए नहीं आया था कि वो यहाँ पे कूड़ा उठाए। Jaya poked at him with a stick, look here she shouted. Jaya ने अपनी डंडी से उसको थोड़ी उंगली करी और बोला इधर देखो, if someone gets there before us we don't get anything. उसने क्या बोला कि अगर कोई और वहाँ हमसे पहले पहुँच गया ना तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, तो कृपया ऐसे ना खड़े रहें भैया और बिग हीरो आप, I am trying to help you, और तुम्हारा आज पेट किसने भरा, मैंने ना, चलो अब। Velu scratched his head and sighed. I'll do it for now, he thought, until I find a better job. और वेलू ने क्या बोला कि ठीक है अब मैं अभी के लिए कर लेना हूँ, बट तब तक जब तक मुझे अच्छी जॉब नहीं मिल जाती। एंड फाइनली चैप्टर हो गया समाप्त। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट स्टोरी है। आपको लग रहा होगा ठीक है यार क्या स्टोरी थी, बट समझने वाली चीज़ यही है कि देखो आपने देखा वेलू इस काम में कैसे लग गया। वो यही सोच के आया था कि कुछ अच्छा करेगा, बट मजबूरियों की वजह से उसे ये काम शुरू करना पड़ा और इसी तरीके से सारे बच्चे शुरू करते हैं एंड अल्टीमेटली इसी में रह जाते हैं। सो, यही सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जब हम घर छोड़ के भाग जाते हैं। I know अब आप स्मार्ट हो चुके हो, ये सब चीज़ें अब नहीं होती, but always keep in mind ऐसी बेवकूफ़ियाँ नहीं करनी है। इसीलिए हमारी एन सी ई आर टी ने ये सारी स्टोरीज़ को हमारे सिलेबस में डाला है। ओके, कमेंट करके फटाफट से बता दो स्टोरी अच्छे से समझ में आई कि नहीं, और क्या दिक्कत थी, क्या मजा आया, सब कुछ बता दो, ठीक है जी। जिसने वीडियो लाइक नहीं करी है फटाक से लाइक मार दो, और जिस बच्चे ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा चैनल को, वेरी वेरी बैड, सब्सक्राइब मारो यार, और मस्त मस्त आपके लिए वीडियोस आने वाली हैं इस चैनल पे। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।